हेलो फ्रेंड्स, गोंद katira. Gond katira बहुत ही हेल्दी होता है हमारे शरीर के लिए। गोंद katira एक खाने वाला गोंद है जिसमें नेचुरल कूलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है जो हमारे शरीर को ठंडा रखती है। वही गर्मियों का मौसम है, समर सीज़न है और समर सीज़न में ठंडा ठंडा कूल कूल शेक मिल जाए ना, वो भी गोंद कतीरे का, तो मज़ा ही आ जाए। तो फटाफट से वीडियो को एंड तक देखें और मोहब्बत के शरबत के साथ एंजॉय करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इजी हेल्दी रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। गर्मियों का मौसम है, गर्मियों के मौसम में ठंडा ठंडा कूल कूल, ओ my God. और साथ ही में हमने ले लिया है chia seeds, 16% protein content है, रिच ऑफ फाइबर से भरपूर है और यहाँ पर इसकी एमआरपी है वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ और साथ ही में 200 ग्राम का पैकेट है। तो फटाफट से मार्केट से लेकर आएँ और इंजॉय करें। यहाँ पर हमने साथ ही में एक कप ले लिया है और इसमें हम डाल देंगे केसर। भाई केसर से इसका जो टेस्ट है वो माइंड ब्लोइंग बहुत ही अच्छा आएगा। और यहाँ पर हम वन स्पून के बराबर गोंद katira डालेंगे। पहले हम थोड़ा सा हॉट वाटर डालेंगे जिससे जो हमने केसर डाली है ना वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और कलर छोड़ दे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्रिस्टल की फॉर्म में है और जैसे ही हम इसे पानी में डालेंगे ना तो ये जेली की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। हम इसे ओवरनाइट सोक करने के लिए रख देंगे। ओवरनाइट सोक करने से क्या है ना, ये पूरी तरीके से फूल जाएगा। मुझे कमेंट करके फटाफट से बताइए कि आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हो, कौन सी कंट्री, कौन सी सिटी, प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरी रेसिपी को देख के कमेंट करेंगे ना तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा और आपका तहे दिल से शुक्रिया होगा। तो यहाँ पर हमने पानी डाल दिया है, ल्यूकवार्म वाटर या थोड़ा सा हॉट वाटर भी डाल देंगे तो ये अच्छे से फूल जाएगा। ओवरनाइट मैंने सोक करने के लिए रख दिया था और नेक्स्ट डे देखा तो इतना फूल गया ये गोंद katira. भाई गोंद katira हीट स्ट्रोक से तो बचाता ही है, अगर इसका सेवन हम कर लेते हैं ना तो लूज से भी बच जाते हैं। और बच्चों को ख़ास तौर से नोज़ ब्लीडिंग की शिकायत रहती है तो बच्चों को ये अगर हमने गोंद कतीरे का शेक पिला दिया ना तो उनकी शिकायत भी दूर हो जाएगी और कई रोगों से निजात भी मिल जाएगी। समर सीज़न में इसका सेवन ज़रूर करना चाहिए because इसका जो सेवन करते हैं ना तो हमारे शरीर को ठंडा रखा जा सकता है। हाथ पैरों में जलन की समस्या हो जाती है, निकलने वाला जो खून है वो भी रुक जाता है, सांस से संबंधित जो रोग हो जाता है ना वो भी दूर हो जाता है। मोस्टली बच्चों को खांसी हो जाती है, ठंडा पीते ही खांसी हो जाती है, तो खांसी को भी ये इम्प्रूव करता है, कफ भी दूर करता है और स्किन पर ग्लो भी लाता है। बहुत से बेनिफिट्स हैं। और साथ ही में यहाँ पर हमने ठंडा मिल्क डाल दिया है और चिया सीड्स डाल दिए हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे, बट ये विदाउट शुगर है। विदाउट शुगर बच्चों को थोड़ा कम पसंद आएगा, उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है मोहब्बत का शरबत। अच्छे से मिक्स कर देंगे और मोहब्बत का शरबत डाल देंगे। रूह अफ़ज़ा जो सबके घर में अवेलेबल होता है गर्मियों के मौसम में। इस तरह से मिक्स कर देंगे और केसर और रूह अफ़ज़ा का जो फ्लेवर है ना, वो बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही अच्छा लगता है बच्चों को। तो इस तरह से मिक्स करके दीजिए, वो फटाफट से पी लेंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है। तो प्लीज़ गर्मियों के मौसम में इसे ट्राई कीजिएगा। एक बार मैं इसे ब्लेंड कर लेती हूँ। ब्लेंड करने से क्या होता है ना, ये फ्लफ़ी हो जाएगा। फ्लफ़ी होने से क्या होता है ना, जो टेस्ट है और भी ज़्यादा डेवलप हो जाएगा। तो एक बार हम मिक्सर जार को चलाएंगे और फटाफट से ठंडा ठंडा सर्व करेंगे। भाई जितना ही ठंडा होगा ना, उतना ही अच्छा होगा और टेस्टी लगेगा। कमेंट करके फटाफट से बताइए कि आपने कभी गोंद कतीरे का शेक विद रूह अफ़ज़ा के साथ बनाया है क्या? प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो गर्मियों का सीज़न जाने से पहले ट्राई कर लीजिए, इंजॉय कर लीजिए, शेयर कीजिए एंड बाय।